आइए अब छत्तीसगढ़ से रुख करते हैं सीधे मध्य प्रदेश का, जहाँ चुनाव में अब सिर्फ 100 घंटे से भी कम समय बचा है। अब से चार दिन बाद यानी 17 नवंबर को एमपी के मतदाता अपने राज्य के भाग्य का फैसला करेंगे। इसे देखते हुए यहाँ बीजेपी और कांग्रेस के बीच चुनावी जंग भी तेज हो गई है। आज एमपी में गृह मंत्री अमित शाह ने दिग्विजय सिंह के गढ़ राघोगढ़ और चाचौड़ा में रैलियाँ की। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, सीएम शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने भी अपनी अपनी सभाओं में अपनी अपनी जीत के दावे किए।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव प्रचार में कांग्रेस और बीजेपी के दिग्गज पूरा जोर लगा रहे हैं। इसी कड़ी में भाजपा के वरिष्ठ नेता अमित शाह ने सिरोंज, चचौड़ा, राघोगढ़, चंदेरी और दतिया में एक के बाद एक ताबड़तोड़ चुनावी रैली की। इस मौके पर उन्होंने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि एक और जहाँ देश PM Modi के नेतृत्व में हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, वहीं कांग्रेस के नेता अपने परिवारवाद की राजनीति को आगे बढ़ाने में जुटे हैं।
कमलनाथ जी है जिनको नकुलनाथ को मुख्यमंत्री बनाना है, दूसरी ओर इनके साथ दिग्विजय सिंह है, बंटाधार को भी अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाना है और केंद्र में सोनिया जी है, उनको राहुल बाबा को प्रधानमंत्री बनाना है।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जिला श्योपुर के विजयपुर में चुनावी रैली को संबोधित किया। इस मौके पर शिवराज सिंह चौहान ने इंडी गठबंधन द्वारा सनातन और दलितों के अपमान पर राहुल गांधी की चुप्पी पर सवाल उठाया है।
मैं तो उनसे ही पूछना चाहता हूँ कि इंडी गठबंधन ने सनातन का अपमान किया, आप चुप रहे। इंडी गठबंधन ने माताओं बहनों का अपमान किया, इंडी गठबंधन ने दलितों का अपमान किया, जीतन राम मांझी जैसे नेताओं के साथ जो व्यवहार किया, राहुल गांधी आप मौन रहे, क्या ये आपकी मौन स्वीकृति है?
कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी एक लंबे गैप के बाद सोमवार को मध्य प्रदेश में पार्टी के लिए चुनाव प्रचार में नजर आए। नीमच जिले के जावद में उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस प्रचंड जीत की कहानी लिखने जा रही है।
तो मैं आपको यहाँ गारंटी देना चाहता हूँ कि जैसे ही हमारी सरकार दिल्ली में आएगी, नेशनल लेवल का जाति जनगणना हम करके दे देंगे। और मध्य प्रदेश में जैसे ही सरकार आएगी जाति जनगणना का काम हम मध्य प्रदेश में शुरू कर देंगे।
कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने सीहोर जिले के शामपुर और नर्मदापुरम जिले की सिवनी मालवा और पिपरिया में चुनावी रैली की। प्रदेश में अल्पकाल के लिए बनी कांग्रेस सरकार के दौरान किसानों की कर्ज माफी पर उठ रहे तमाम सवालों के बीच कमलनाथ ने दावा किया कि उनकी सरकार ने 15 महीने में 27 लाख से ज्यादा किसानों का कर्ज माफ किया।
पंद्रह महीनों के लिए बनी थी, ढाई महीने लोकसभा चुनाव और आचार संहिता में गया, साढ़े ग्यारह महीने मेरे पास थे और हमने अपनी नीति और नियत का परिचय दिया। हमने शुरुआत करी और पहले किश्त में 27 लाख किसानों का कर्जा माफ किया।
मध्य प्रदेश में एक ही चरण में सभी 230 विधानसभा सीट पर 17 नवंबर को वोट डाले जाएँगे। ऐसे में तमाम राजनीतिक दल मतदाताओं को अपने पक्ष में लुभाने के लिए चुनाव प्रचार में एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। Bureau report, JANADESH desk, DD News.
Madhya Pradesh में अभी ना तो मतदान हुआ है, ना नतीजे आए हैं और ना ही कोई सरकार बनी है, लेकिन इसके पहले ही प्रदेश कांग्रेस के मुखिया कमलनाथ ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिए हैं। कमलनाथ ने प्रदेश के सरकारी अधिकारियों को अभी से धमकियाँ देना शुरू कर दिया है। इसे लेकर अब बीजेपी ने कमलनाथ पर प्रहार करते हुए उन्हें अहंकारी बताया है।
मध्य प्रदेश में अभी मतदान भी नहीं हुआ है, लेकिन कांग्रेस नेता कमलनाथ ने अधिकारियों को धमकाना शुरू कर दिया है। मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रमुख कमलनाथ ने हाल ही में निवाड़ी जिले के अधिकारियों को चेतावनी दी थी कि अगर उनकी सरकार आई तो किसी को बख्शा नहीं जाएगा। कमलनाथ ने निवाड़ी जिले के अधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा था कि वो लोग अगले पाँच सालों को ध्यान में रखते हुए काम करें, क्योंकि अगले पाँच साल कांग्रेस सत्ता में रहेगी।
ये प्रशासन पृथ्वीपुर और निवाड़ी को मैं कहना चाहता हूं, ये जो आप कर रहे हैं, मुझे मैंने अभी कई बातें सुनी, कैसे प्रशासन, पुलिस प्रशासन हो या बाकी प्रशासन हो, कैसे परेशान कर रहे हैं, ये सुन लें कान खोल के, कल के बाद परसों भी आएगा। और क्या हिसाब लेना है आपसे, क्या उनका करना है, आप और मैं तय करेंगे। और ऐसा कोई छूटेगा नहीं, ये सुन लें, छह दिन और हैं, जो करना है कर लें, पर आगे पांच साल भी काटना पड़ेगा आपको।
अब उनके इस बयान पर बीजेपी ने प्रतिक्रिया दी है और कांग्रेस को धमकी की दुकान बताया है। बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने पूछा कि कांग्रेस मोहब्बत की दुकान है या धमकी की दुकान। उन्होंने कहा कि इससे पहले भी कमलनाथ कई बार ऐसा कर चुके हैं। इससे पता चलता है कि कांग्रेस पार्टी में कितना अहंकार है।
क्या कांग्रेस पार्टी मोहब्बत की दुकान है या धमकी की दुकान है? ये कोई पहली बार नहीं है। इससे पहले कमलनाथ जी ने भी मंच से अधिकारियों को धमकाया है, कहा है कि सुधर जाओ वरना देखिए हमारी सरकार आई तो क्या क्या करेंगे। ये दिखाता है कि कितना एरोगेंस है, कितनी मानसिकता अहंकारी है कांग्रेस पार्टी की। सत्ता में आने से पहले अगर ये रवैया, ये बर्ताव है तो सोचिए गलती से सत्ता में आ गए तो क्या करेंगे। इसीलिए आज ये मोहब्बत की दुकान नहीं, ये धमकी की दुकान है। कांग्रेस पार्टी अपनी हार को देखते हुए मध्य प्रदेश में इतनी बौखला चुकी है कि अब वो अधिकारियों को धमका रही है। इलेक्शन कमीशन को इसका संज्ञान लेना चाहिए और इस पर तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए।
असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा ने भी उनके इस बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्हें अहंकारी कहा। मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया कि उनके अहंकार को देखो, न तो उन्होंने चुनाव जीता है न ही वो जीतेंगे, लेकिन उनके लिए राजनीति केवल सत्ता हथियाने के बारे में है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव में अब तक कांग्रेसी नेता आपस में कपड़ा फाड़ कर रहे थे। एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए कभी सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल कराया जा रहा था तो कभी मंच पर साथ बैठे ही जुबानी जंग की तस्वीरें वायरल हो रही थी। कई बार पार्टी के नेता पुत्र भी अपने बयानों से पार्टी को संकट में डालते नजर आए। कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ तो पिता कमलनाथ को मुख्यमंत्री बनाकर शपथ ग्रहण की तारीख का भी ऐलान कर चुके हैं, लेकिन इस बार कमलनाथ एक बार फिर अपनी लक्ष्मण रेखा लांघकर ब्यूरोक्रेसी पर हमला करते दिखे हैं। कुछ राजनीतिक पंडित इसे बड़बोलापन बताकर खारिज कर रहे हैं तो कुछ इसे खिसियाहट भरा बयान मान रहे हैं। Bureau report, DD news.
JANADESH में फिलहाल वक्त है एक ब्रेक का और ब्रेक के।